जय माता दी दोस्तों। दोस्तों, भारतीय मंत्र शास्त्र में अनेक ऐसे मंत्र हैं जो हमारे दैनिक जीवन में काम आते हैं। इन मंत्रों को अगर सही तरीके से उच्चारण करके इनका उपयोग किया जाए तो अनेक बिगड़े कार्य बनने शुरू हो जाते हैं। बस जरूरत है इन मंत्रों को सही तरीके से पूजन करके इनके आधिपत्य देवताओं को अपने पक्ष में करने की। आमतौर पर जब मनुष्य को जीवन मिलता है तो जीवन में कुछ न कुछ परेशानियां हमेशा व्यक्ति के साथ चलती रहती हैं। आपके जीवन में जो परेशानियां आ रही हैं उसका कारण आपके पिछले जन्मों के कर्म है, जिसे टाला नहीं जा सकता, इसे भोगना ही पड़ता है। लेकिन अगर व्यक्ति चाहे तो कुछ ऐसे भी मार्ग हैं जिसे अपनाकर और अपने तपोबल की शक्ति से इसे काट सकते हैं। जीवन में दुख, सुख, परेशानियां ये केवल आपके ही जीवन में नहीं बल्कि सभी की जिंदगी में है। जीवन में कुछ ऐसी भी परेशानियों का सामना करना पड़ता है जो कोई हमारा खास हमें देता है। इसके लिए भारतीय मंत्र शास्त्र में अनेक ऐसे मंत्र हैं जिसका सही दिशा में प्रयोग करके जीवन में आई ऐसी परेशानियों से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आज आपको क्या करना है। आज हम आपको तीन अक्षर के मंत्र से सम्मोहन वशीकरण करने वाली विद्या के बारे में बताएंगे। कार्य में सफलता नहीं मिलती, घर परिवार में आपकी बातों का सम्मान नहीं होता, आपके वरिष्ठ और आपके पुत्रजन आपका कहा हुआ नहीं करते, या फिर किसी भी प्रकार की समस्या के लिए आप इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। इन परेशानियों के रहते आम इंसान बहुत परेशान रहता है। बहुत से लोगों की ये समस्या रहती है कि सम्मोहन वशीकरण करने का मंत्र क्या है, वशीकरण के लिए किस भगवान की पूजा की जाए, इस तरह के कई सवाल मन में आते रहते हैं। इस समस्या का सरल उत्तर यह है कि वशीकरण और सम्मोहन जैसे किसी भी देवता या देवी के उपासना से किया जा सकता है। अगर शक्ति आपके हाथ में है तो इसका प्रयोग कैसे करना है, किस उद्देश्य से करना है, ये आना चाहिए। अब चलिए हम आपको पांच तरीके से कार्य सिद्धि के लिए सम्मोहन वशीकरण की विधि बताते हैं। मित्रों, अगर आपकी नौकरी में सफलता नहीं मिल रही है, अगर आपके वरिष्ठ आपसे नाराज रहते हैं, आप कितना भी बेहतर कार्य करें लेकिन आपको सफलता नहीं मिलती, तो आपको महादेवी उर्फ सुंदरी देवी का त्रि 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 ये तीन अक्षर का मंत्र का जाप प्रतिदिन सुबह या कार्य का जो भी समय हो उससे आधे घंटे पहले, यानी आपका काम पर जाने का समय नौ बजे है तो आप साढ़े आठ बजे ही इस मंत्र का 108 बार जप करके कार्य पर जाएं। इससे कुछ ही दिन में आपके सीनियर्स आपसे खुश होना शुरू हो जाएंगे, आपकी ओर मोहित होने लगेंगे, आपकी वाणी उनके ऊपर असर करने लगेगी। अगर अनेक बार बड़ा इन्वेस्ट करके भी आपको सफलता नहीं मिलती जो आप चाहते हैं, बल्कि कई बार आप लोग देखते हैं कि कुछ लोग कम इन्वेस्टमेंट में ज्यादा कमा लेते हैं, लेकिन आपको बड़ा इन्वेस्ट करके भी घाटा ही होता है। ऐसे में कारोबार में सफलता के लिए माता काली के तीन अक्षर का एक मंत्र शीघ्र काम करता है। इसके लिए महाकाली देवी का तीन अक्षर का मंत्र ग्रीन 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 का जाप करके कारोबार प्रतिदिन करें या आप प्रतिदिन सुबह या शाम को 108 बार करें तो निश्चित ही आपको सफलता मिलने लगेगी। आपके कारोबार से जुड़े ग्राहक आप पर मोहित होकर आपके पास आने लगेंगे। ये अचूक विधि है। अगर आप दुश्मन से परेशान हैं तो दुश्मन से जीत के लिए आपको भारी भरकम पूजा या व्यय करने की जरूरत नहीं है। इसके लिए भारतीय मंत्र शास्त्र में तीन अक्षर का एक बेहद आसान मंत्र बताया गया है। इस मंत्र के जप करने से शीघ्र ही दुश्मन से छुटकारा मिलता है। अगर कोई आपका दुश्मन है और वो आप पर अत्याचार कर रहा है, आप सही रास्ते पर हैं, तो ही ये मंत्र कार्य करता है। दुश्मन को वश में करने या मोहित करने के लिए त्रि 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 मंत्र का जाप प्रतिदिन 108 बार सुबह या शाम करें, आपको निश्चित ही लाभ प्राप्त होगा। आपका जो शत्रु होगा वह आपका मित्र बन जाएगा। अब हम आपको क्लीम मंत्र की ओर इससे वशीकरण की विधि बताने वाले हैं। मित्रों, ये क्लीम एक चमत्कारी मंत्र है। ये शक्ति का मूल स्रोत है। इस शक्ति के प्रभाव से सम्मोहन, वशीकरण और आकर्षक व्यक्ति की प्राप्ति संभव है। कहा जाता है कि कलयुग में साधना से सिद्धि आसानी से मिल जाती है, परंतु ये बात अधूरी है। साधना से सिद्धि प्राप्त हो सकती है यदि साधना का नियोजन और सिद्धि की प्राप्ति का लक्ष्य आत्म उत्थान और जन कल्याण हो तो निश्चित ही सफलता हासिल होती है। परंतु सावधान, यदि आप शक्तियों का दुरुपयोग कर सम्मोहन, वशीकरण जैसे तंत्र को किसी गलत दिशा में प्रयास करेंगे तो सिद्धि तो मिलेगी नहीं, परंतु आपका नुकसान और हो जाएगा। इसलिए ऋषियों ने इन साधना को अत्यंत गोपनीय करके रखा ताकि गलत कृत्य की आशा में कोई साधक इनका दुरुपयोग करने की भावना से स्वयं का अहित न कर बैठे। गायत्री महाविद्या में स्पष्ट वर्णन है कि क्लीम एक शक्तिशाली बीज मंत्र है जिसके प्रयोग से सहज और सुलभ रूप से आकर्षक व्यक्तित्व और सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त हो सकती है।
इस बीज मंत्र को कुछ विद्वान कृष्ण का बीज मंत्र मानते हैं और कुछ विद्वान इसे शक्तिदायिनी महाकाली का बीज मंत्र मानते हैं। परंतु आपको यहाँ स्पष्ट करना मेरा दायित्व समझती हूँ कि इसे किसी खास पंथ या संप्रदाय से जोड़कर देखना जरूरी नहीं है। इस बीज मंत्र की खोज जन कल्याण के लिए हुई है, इसलिए इस बीज मंत्र का शक्ति का प्रयोग किसी भी धर्म का कोई भी व्यक्ति कर सकता है, इसमें प्रतिबंध नहीं है। अगर आप प्रतिदिन इस बीज मंत्र का जाप पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करते हैं तो ये मंत्र निश्चित ही आपके जीवन के सभी कष्टों को हर लेगा। आपको चारों दिशाओं में मान सम्मान की प्राप्ति होगी और आपका इस दुनिया में एक अलग पहचान होगा। इस मंत्र को प्रतिदिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जाप करना चाहिए। इससे साधक को शीघ्र ही अभीष्ट वस्तु की प्राप्ति होती है। जय माता दी दोस्तों।